नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute से। और दोस्तों, आप सभी के लिए जो अपडेट निकल के आई है वो आई है PSPCL यानी कि Punjab state power corporation limited से जो है आप सभी के लिए खुशखबरी निकल के आई है, जिसके अंदर जो है ITI Electrician और Wireman के अंदर जिन बच्चों ने कर रखी है उन सभी के लिए जो है 600 पोस्टों के ऊपर अप्रेंटिसशिप जो है उसके लिए एज ए लाइनमैन जो है पोस्ट निकल के आई है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं कि क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, एज लिमिट है, ये सारी के सारी चीज़ें क्या रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, फॉर्म की जो डेट है, लास्ट डेट क्या है, फीस कितनी रखी गई है, सारी की सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो इस चैनल के ऊपर आपको मिलती रहती है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो अपडेट निकल के आई है वो आई है पंजाब स्टेट के अंदर, यानी कि Punjab state power corporation of India limited की तरफ से जो है यहाँ पर आई है PSPCL के अंदर। और जो पोस्ट आई है वो आई है अप्रेंटिसशिप ऑफ लाइनमैन। और इसके अंदर जो आपकी रखी गई है क्वालिफिकेशन देखिए यहाँ पर ITI Electrician और Wireman के अंदर जिन बच्चों ने कर रखी है उन सभी के लिए रखी गई है। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर आपके लिए नेम ऑफ अप्रेंटिसशिप लाइनमैन के नाम से रखी गई है और कितनी सीटें हैं तो आपकी 600 सीटें हैं। 600 सीटों के ऊपर आपकी यहाँ पर भर्ती रहेगी। अब देखिए इसके अंदर अगर मैं आपके लिए बात करूँ कि किस किस ट्रेड के लिए कौन कौन सी पोस्टें हैं और जो है कितनी कितनी है, तो यहाँ पर आपके लिए जो है एससी, एसटी और जनरल के कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर पोस्टें डिवाइड की गई है, जिसमें से जनरल के लिए 366 है, एससी के लिए 150 है, बीसी के लिए यहाँ पर 60 पोस्टें हैं, पीडब्ल्यूडी के लिए 24 पोस्टें हैं। तो अलग-अलग जो है डिवाइड की गई है। अब इसके बाद में अगर मैं बात करूं कि क्वालिफिकेशन का जो क्राइटेरिया है, क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया क्या रखा गया है, तो पहले भी मैं आपको बता चुका हूं कि ITI Electrician या Wireman ट्रेड के अंदर जिन बच्चों ने कर रखी है, एनसीवीटी या एससीवीटी दोनों से हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो दोनों ही बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे। तो एक और बात आपको बता देता हूं दोस्तों कि अगर कोई बच्चा PSPCL में जो है अप्रेंटिसशिप करना चाहता है तो उसी बच्चे को अप्रेंटिसशिप करनी चाहिए जिसके पास 10वीं के अंदर पंजाबी हो, क्योंकि क्या होता है कि PSPCL में जब भी लाइनमैन की भर्ती आती है तो वो क्या करते हैं कि यहाँ पर जिस बच्चे ने PSPCL के अंदर ही अप्रेंटिसशिप कर रखी है उसी बच्चे को एलिजिबल मानते हैं और उसी बच्चे को सीधी गवर्नमेंट जॉब दे देते हैं। तो इसके लिए आप सभी के पास अगर 10वीं में पंजाबी है और साथ में आपने जो है ITI Electrician या Wireman में कर रखी है तो PSPCL में अप्रेंटिसशिप ज़रूर कीजिए, क्योंकि इसके अंदर एक साल के अंदर अंदर ही जो है आपको ये बेनिफिट हो जाता है कि जिसके बाद में जब भी आपकी भर्ती आती है सरकारी तो उसमें आप एलिजिबल रहते हैं और फार्म भर पाएंगे। अब इसके साथ में देखिए एज लिमिट जो है अप्रेंटिसशिप एक्ट के अकॉर्डिंग रहेगी, यानी कि लगभग आपकी चौदह से चौदह साल से लेकर जो है तीस साल तक एज रखी जाती है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं जो है इसके अंदर सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखा गया है, तो सिलेक्शन प्रोसेस देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है, जिसके अंदर ITI के अंदर जितने भी आपके मार्क्स होंगे उसके परसेंटेज के अकॉर्डिंग आपका जो है यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस रखा जाएगा दोस्तों। अब इसके बाद में अगर मैं बात करूँ कि जो आपकी क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है वो कंप्लीट होने के बाद में आपको अप्लाई कैसे करना है, फॉर्म में अप्लाई कैसे करना है, तो आपको PSPCL की इनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है इसके ऊपर जाके और जो अप्रेंटिसशिप के लिए जो वैकेंसी का आपको नया नोटिफिकेशन मिलेगा उसी के ऊपर जाके और आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। इसके अलावा आपके डॉक्यूमेंट वगैरह कित कौन कौन से आपको चाहिए होंगे, तो यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट वगैरह के बारे में बोला गया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि दसवीं के अंदर दसवीं की मार्कशीट है, ITI की मार्कशीट है, पंजाबी पास का सर्टिफिकेट है, आधार कार्ड है, ये सारे के सारे आपके जो है डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर चाहिए होंगे। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो डेट जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या रहेगी, तो आपके लिए अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन डेट जो है वो चौबीस तारीख से लेकर और पंद्रह तारीख रखी गई है, यानी कि चौबीस मार्च से लेकर फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और पंद्रह तारीख तक आप जो है फॉर्म भर पाएंगे आसानी से, कोई समस्या नहीं आएगी आपको। तो पंद्रह दिसंबर तक अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं PSPCL के अंदर आप अगर अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, एक साल का आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट रहेगा, एक साल आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, साथ में आपको कुछ ना कुछ पे किया जाएगा। उसमें आपको बेनिफिट ये है कि जो भी यहाँ पर भर्ती होती है PSPCL के अंदर, तो उन भर्तियों में वही बच्चा एलिजिबल रहता है जो बच्चा PSPCL के अंदर अप्रेंटिसशिप किया हुआ होता है। तो आगे आगामी जो भर्तियां हैं PSPCL की, उन भर्तियों में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका इस भर्ती के अंदर पहले जो है ये अप्रेंटिसशिप का किया हुआ होना चाहिए, तभी आप आगे आने वाली भर्तियों में एलिजिबल रहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही है और नॉलेजेबल रही है। तो अगर आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रही है और नॉलेजेबल रही है और आपके लिए इसी तरह की और इम्पोर्टेंट वीडियो अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। और अगर कोई आपको समस्या आती है या किसी भी तरह की जानकारी चाहती है तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कीजिए और आगे आने वाली वीडियोस को भी ज़रूर देखते रहिए, क्योंकि आगे भी आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आती रहेंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।